और मैं व्यापारियों से ये की बात कहना चाहता हूँ, जिन्दगी में जूजना सुखो तूटना नहीं, अच्छी बात है, पुराने समय की बात है, एक चोधी गया लाला के पास, लाला मेरा गोड़ा खरीदेगा, बले आँ भी खरीद लेंगे कितने का, बले हजार का लाला बले पांसो से ज़्यादा दूगा नहीं, चोधी बले रहन दे, चोधी गर आया देखा गोड़ा मरा हूँ था, तुरण गया लाला के पास, लाला कुछ दिनों से डंग से सुना ही नहीं देता था, गोड़े की कितने दाम लगा है, बले भाई मैंने पांसो लगा है, बले निकाल पांसो साम को घर आजी, गोड़ा पड़ा हुआ मिलेगा, अब लाला पड़े हुए का मतलब समझा नहीं, चोधी गाउं से गायब हो गया, रुपे ले करके, एक मैने बाद लोता, डरता हुए लाला की दुकान पर पहुंचा कि लाला डाटे का साले मरा हुआ गोड उसने लाला गोड़ा बहुत ही बड़िया था, बहुत ही बड़िया था, बहुत ही बड़िया था, बहुत हुए तो मरा हुआ था, बहुत हुए तनह करा क्या उसका बले करना क्या था, भाई मने तो अक बार में विग्यापन दे दिया, एक एक रुपे की लाटरी खड़ी तो इनाम में गोड़ा मिलेगा, बले फिर क्या हो, बले दस हजार लोगों ने लाटरी खरी दिया, बले फिर क्या हो, मैंने एक का गोड़ा इनाम में निकार दिया, फिर क्या हो, आदमी रोता हुआ है, गोड़ा मरा हुआ है, मैंने उसे एक रुप्या वापिस कर दिया, तो व्यापार में जूजने की ज़रूरत है, तूटने की ज़रूरत है निया कभी भी तंदी है, जैजे, क्या कहने, कोई भी स्तीती आ जाए, जूजते रहोगे तो कमा लोगे, जिस दिन तूटना सुरू कर दोगे, कोई व्याप को नहीं बचा सकता है, इसी बात कहना चाहिए, और व्यापारी की कमीज मेली रह जाए, लेकिन उसका अकाउंट कभी भी मेला नहीं रड़ा चाहिए,